हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर आप लोगों के साथ एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें। ये है परफेक्ट क्रिस्पी प्याज की कचौड़ी, जो कि टेस्ट में तो बेस्ट है ही। आप इसे लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट, ऑफ़िस या बच्चों को स्कूल में भी ले जाने ले जाने दे सकते हैं या फिर आप इसको ट्रैवल में भी खा सकते हैं। तो यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल चढ़ा दिया है। इसमें मैं एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच जीरा को भून लिया। उसके बाद मैं चार बड़े अनियन काट के रखे थे, वो भी मैं फ्राई होने के लिए डाल दिया। इसको थोड़ा सा रोस्ट करना है बस। इसमें फिर आप मसाले ऐड कर देंगे, जैसे हल्दी, कसूरी मेथी, रेड चिल्ली पाउडर, चाट मसाला, हींग और फिर अपने अकॉर्डिंग नमक। मसाले तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं या कुछ स्किप कर सकते हैं या फिर अपना पसंदीदा मसाला ऐड भी कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। इसको आप एक मिनट तक भुने, उसके बाद इसमें मैं थोड़ा लहसुन, अदरक और गरम मसाले का पेस्ट बना के रखी थी, वो भी एक चम्मच ऐड कर दूँगी और उसको भी एक दो मिनट तक भूनना है। जैसे ये थोड़ा भुन जाए तो इसमें मैं जितना मैं जैसे इसमें चार अनियन ली थी तो चार चम्मच आप इसमें बेसन भी ऐड कर देंगे। बेसन ऐड करने के बाद आ, उस बेसन जैसे ही भुन जाता है ना तो उससे खुशबू आने लग जाती है बेसन भुनने की। तो आप इसको देख के पता लगा सकते हैं कि बेसन हमारा कच्चा है या भुन गया। जैसे ही भुन जाएगा हमारा बेसन वैसे ही हम इसे ठंडा होने के लिए प्लेट में निकाल लेंगे। और इसे ये फीलिंग को ना ठंडा होने के बाद भी हम कचौड़ी बनाएँ। सर्दियों के मौसम में ना गर्मा गर्म खान चीज़ें खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो आप भी इसे ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और आ, सर्दियों के मौसम का मज़ा लें। तो आप हमें ज़रूर शेयर करना कि कैसी लगी आपको हमारी ये प्याज की रेसिपी। और यहाँ पे मैंने मैदा ले लिया है। मैदा में मैंने अजवाइन क्रश करके डाल दिया है और थोड़ा सा नमक डालना है और देसी घी को मेल्ट करके मैंने डाल दिया है। यहाँ पे आप देसी घी को मेल्ट करके ही डालें और उसके बाद उसको पूरा मिला लें। मिलाने के बाद अगर आप ऐसे मुट्ठी बंद करके कर रहे हैं, अगर ये टूट नहीं रहा, शेप में आ रहा है, तो सोचिए हमारा मोयम परफेक्ट है। इस कचौड़ी में ना दो चीज़ों का बहुत ध्यान रखते हैं। मसाले सब तो आप कुछ भी ऐड कर दें, कोई मैटर नहीं करता ये तो मसाले तो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग चल जाएगा, लेकिन मोयम और फिर फ्राई करने के टाइम ये दो चीज़ें का ध्यान रखेंगे ना तो फिर ये कचौड़ी आप बार बार बनाएँगे। तो यहाँ पे मैं मिला ली और फिर थोड़े थोड़े से पानी, नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी जो हमारा अभी रूम टेम्परेचर है ना, बस वही नॉर्मल पानी ऐड कर करके एकदम हार्ड डो तैयार करना है इसका। ऐसे जैसे बिल्कुल मैं तैयार कर रही हूँ वैसे आप भी देख के ट्राई करें। जैसे ही हमारा डो तैयार हो जाएगा उसमें क्या करूँगी मैं, थोड़े से घी का ऊपर ऐसे मिला के थोड़ी देर 10 से 15 मिनट तक ढक कर सेट होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही पंद्रह मिनट हो जाएगा और हमारा फिलिंग भी ठंडा हो जाएगा तो फिर ऐसे कटोरी के शेप में लोई लेके तैयार कर लें और थोड़े थोड़े से फिलिंग करके आप इसको कचौड़ी को तैयार करें। तो बिल्कुल ऐसे ही, और ऊपर जैसे ही इसको आप बंद करने लगे इसके तो ऊपर जो एक्स्ट्रा आटा है ना तो उसको आप निकाल दें और फिर नहीं तो वहाँ पे ना गांठ सी बन जाती है, वहाँ पे फिर मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो एक्स्ट्रा निकाल देंगे तो ये बिल्कुल अच्छी बनेगी कचौड़ी। बिल्कुल ऐसे ही आप फिल करके सारी कचौड़ी तैयार कर लें। उधर आप आ, तेल गर्म करने के लिए चढ़ा दें। तेल ज़्यादा गर्म नहीं करना है एकदम, और फ्लेम तो आप कभी भी मीडियम भी ना करें, बिल्कुल लो फ्लेम पे आप इस सारे कचौड़ी को जो भी आपने तैयार किया है उसको उसको गोल्डन होने तक फ्राई करें। तब ये बहुत ही सुपर टेस्टी बने सुपर टेस्टी बनेगी ये कचौड़ी। तो आप भी ऐसे फिल करें और फ्राई करें। तो एक दो मैं और फिल करके आपको दिखा देती हूँ। इसको बेले ना, इसको हाथों के हेल्प से ही पतला कर ले, थोड़ा ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा थोड़ा सा ऐसे पूरा अंदर का जो फिलिंग है ना वो पूरा कचौड़ी में फैल जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही तैयार कर लें। और ये पता है बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली डिश है, इसे ज़रूर ट्राई करें। और इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है और हमारा तेल गर्म एकदम लो फ्लेम पे मैंने चढ़ा दिया था कढ़ाई, तो इतना तेल गर्म होना चाहिए देखिए। तो इसको हम लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और प्लीज़ हमारे चैनल को बहुत प्यार दीजिए और हमारे वीडियो को लाइक करिए, अपने रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। तो आज मैं इस कचौड़ी का को एंजॉय कर रही हूँ, आप भी करें और हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएँ कि कैसी लगी हमारी कचौड़ी। तो आप इसको, इस कचौड़ी को या तो सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं या चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर आप ऐसे भी चाय के साथ भी खा साथ भी खा सकते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही सुपर टेस्टी एंड अमेजिंग सी प्याज प्याज की कचौड़ी। तो आप भी इसे ज़रूर आज ही बनाएं और हमारे साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.